Hey everyone, welcome to Enlighten Brains. Guys, this video is all about MJML022 Research Methodology. हमारा एक प्रैक्टिकल आता है MAJMC 2nd year में। सो, इस वीडियो में हम इसी की बेसिक डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। अगर आपको थोड़ा सा भी इसका आइडिया है तो आपको पता होगा कि ये काफ़ी lengthy, complicated plus time consuming topic है। सो, इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट प्लेलिस्ट ही बना दी है जिसमें बहुत सारी वीडियोस डिटेल में आने वाली हैं। ये उसका एक फर्स्ट पार्ट है जिसमें आपको बेसिक इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ मैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। So let's start with step 1। सबसे पहले अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं किया है तो आपका पहला काम ये है कि आपने डाउनलोड करनी है MJML022 की हैंडबुक। ई ज्ञान कोश पर आपको ये मिल जाएगी। जस्ट गूगल पर जाइए, टाइप कीजिए MJML022 और वहाँ से अपनी बुक को डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपके पास हार्ड कॉपी है तो आप एक बार उसको पढ़ने की कोशिश कीजिए और समझने की कोशिश कीजिए, एटलीस्ट एक बेसिक आइडिया लीजिए कि आपको करना क्या है। ऑल्दो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा है, पहली बार में तो कुछ समझ भी नहीं आता है। सो सेकेंड स्टेप आपने क्या करना है कि आपने Google Classroom में जो इग्नू ने स्पेसिफिकली इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए आपको बनाकर दिया हुआ है एक क्लासरूम, उसको ज्वाइन कर लेना है। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है जिसमें हर एक स्टेप को डिटेल में मैंने बताया है। I will try to give you link of Google Classroom in the description box of this video also, so you can check it out directly. So just get into Google Classroom, उससे भी आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा। अब आपने ये दोनों स्टेप्स को जब फॉलो कर लिया है तो मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि किसने इस प्रैक्टिकल को करना है। देखिए, ये 8 वीक्स का एक प्रोजेक्ट है या फिर कह लीजिए ऑनलाइन वर्कशॉप है। अगर आपकी एडमिशन जनवरी में हुई है तो आपने इस वर्क को स्टार्ट करना है मार्च में और आपका एंड हो जाएगा ये वर्कशॉप मई के मंथ में। एंड अगर आपकी एडमिशन हुई है जुलाई बैच में, then try कीजिएगा कि आप सितंबर में इस वर्कशॉप को स्टार्ट कर दें, इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर दें एंड नवंबर में आपका ये प्रोजेक्ट एंड हो जाएगा। Now let's move to step 2, which is finding a supervisor. आपने एक सुपरवाइजर को फाइंड करना है। जो आपका सुपरवाइजर है उसके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए, प्लस 5 इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए मीडिया इंडस्ट्री में, मीडिया फैकल्टी, कम्युनिकेशन रिसर्च, किसी में भी एक्सपीरियंस होना मस्ट है। सुपरवाइजर के बारे में डिटेल में जानने के लिए आप रिसर्च हैंडबुक का पेज नंबर 18 देख सकते हैं। उसमें बहुत सारी चीज़ें ये बताई गई हैं कि कैसे कैसे आपका सुपरवाइजर आपको हेल्प करेगा, आपको अथॉरिटी लेटर देगा और उनके सिग्नेचर भी मैटर करते हैं इस प्रोजेक्ट के लिए। Now third step is understanding Google Classroom. Now as you can see, ये है हमारा Google Classroom. यहाँ पर स्ट्रीम्स की ऑप्शन है, क्लास वर्क की ऑप्शन है एंड पीपल यहाँ पर लोग इंटरेक्ट करते हैं उसकी ऑप्शन है। क्लिक ऑन क्लास वर्क और यहाँ पर आप जब स्क्रॉल करेंगे तो आपको एट वीक्स की फुल इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाएगी कि आपने फर्स्ट वीक में क्या करना है, सेकंड वीक में क्या करना है एंड सो ऑन। थोड़ा सा और स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे यहाँ पर रिसोर्सेज मिल जाएंगे। अगर आपने हैंडबुक को डाउनलोड नहीं किया है तो आप यहाँ से रिसर्च हैंडबुक को देख सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ डेमो वीडियोस मिल जाएंगी और यहाँ पर ये सबसे इम्पॉर्टेंट है मॉडल प्रपोजल्स। इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे स्टूडेंट्स के प्रपोजल मिल जाएंगे। उन्होंने जितना भी काम किया है एट वीक्स के दौरान उनके आपको प्रपोजल मिल जाएंगे और ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। थोड़ा सा और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। मैंने इसमें से दो तीन वीडियो लेक्चर्स को देखा बट मुझे कोई इतना ज़्यादा हेल्पफुल ये लगा नहीं, तो आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, ये इतना कोई खास काम का था नहीं। Now let's see what we have to do in week 1. So this is basically related to the identification of a research area. आपने आइडेंटिफाई करना है कि आपने किस टॉपिक के ऊपर काम करना है। आपको 500 वर्ड्स में एक ऐसे लिखना है जिसमें आप रेलेवेंस को मेंशन करेंगे, सिग्निफिकेंस को मेंशन करेंगे एंड ये आपका टोटल 5 मार्क्स का होगा। यहाँ पर आपको कहा गया है कि आप यूनिट नंबर 1 और यूनिट नंबर 2 को रीड कर सकते हैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। मैंने रीड किया था बट मुझे ये भी कोई खास हेल्पफुल लगी नहीं, तो अब ये भी आपकी मर्जी है कि आप रीड करना चाहते हैं या फिर नहीं। यहाँ पर देखिए कुछ डूज एंड डोंट्स दिए गए हैं, जैसे कि आप जब सबमिट करेंगे तो आपका जो डॉक्यूमेंट है वो गूगल डॉक्स में होना चाहिए, आपने कंटेंट को कॉपी नहीं करना है एंड सेवन डेज का गैप भी मेंटेन करना है। यहाँ पर नीचे आप देखिए, यहाँ पर आपको पोटेंशियल रिसर्च टॉपिक्स मिल जाएंगे। So you can select any topic as per your choice and यही टॉपिक आपकी हैंडबुक में भी मेंशन किए हुए हैं, तो आप कोई भी टॉपिक को सिलेक्ट कर सकते हैं एंड आप अपनी मर्जी से भी कोई भी टॉपिक ले सकते हैं। Now let's move to work of second week. Second week में आपको लिखना है concept note on your selected research area. इसमें आपने तीन चीज़ें मेंशन करनी होती हैं। पहली है बैकग्राउंड स्टेटमेंट जो 250 वर्ड्स में होनी चाहिए। बैकग्राउंड स्टेटमेंट बेसिकली हिस्ट्री होती है। फिर सेकंड आ गया रैशनेल एंड सिग्निफिकेंस, जिसको आपने 500 वर्ड्स में लिखना है। रैशनेल बेसिकली रीजन होता है कि आप रिसर्च क्यों कर रहे हैं। जस्टिफिकेशन ऑफ स्टडी, ये भी 250 वर्ड्स में लिखनी है। जस्टिफिकेशन बेसिकली इसलिए लिखी जाती है कि कोई भी इंसान आपकी रिसर्च के ऊपर ऑब्जेक्शन ना कर पाए। अगर आप इन तीनों टर्म्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिए, मैंने ऑलरेडी वीडियोस को अपलोड कर दिया है।
सेकेंड वीक के बाद आता है हमारे पास वीक थ्री, जिसमें हमने माइंड मैपिंग करनी है, जिसमें आपको बताया गया है कि आप इस वाली वेबसाइट का यूज़ कर सकते हैं एंड उसके बाद आपने 150 वर्ड्स में एक डिस्क्रिप्शन देना है। It will basically help you to identify and describe the specific subtopics of your research. Now fourth step is Prisma chart. अब आपने एक चार्ट सा बनाना है जिसको आप इस वाली वेबसाइट के ऊपर जाकर बना सकते हैं। यहाँ पर एक सैंपल भी दिया गया है, इसको आप देख लीजिए। ऐसा आपका प्रिज्मा चार्ट होगा जिसको आपने बनाना है और कुछ गाइडलाइंस भी दी गई हैं। अब मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि एक तो ये वीडियो लंबी हो जाएगी एंड सेकेंडली हर एक टॉपिक जिसको मैं डिस्क्राइब कर रही हूँ उसके ऊपर सेपरेट वीडियो आएगी जो कि फुली डिटेल में होगी और डेडिकेटेड होगी उसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में। I will try to share my project with you as well as I will tell you what problems I faced during making this project. So now let's move to week number five, which is review of literature. अब आपने जितनी भी रिसर्च अब तक की होगी उसमें आपको वैसे बहुत कुछ समझ आ जाएगा। अब जो भी रिसोर्सेज आपने फाइंड आउट किए होंगे आपने उनके ऊपर हंड्रेड वर्ड्स में ऐसे लिखने हैं। कितने ऐसे लिखने हैं आपने? आपने ट्वेंटी ऐसे लिखने हैं। हंड्रेड वर्ड्स का होगा। यहाँ पर भी इन्होंने बहुत सारे स्टेप्स को मेंशन किया हुआ है। आप अगर इसको रीड करेंगे तो आप इसको आसानी से कर लेंगे। नेक्स्ट is week number six, जो कि है identification of research trends in the chosen research area. अब इसको करने के लिए आपकी हेल्प करेगा वीक नंबर फाइव का review of literature. After that here is week number seven, which is identification of the research problem. इसमें आपने बेसिकली 500 वर्ड्स को अगेन लिखना है। आपने तीन मेजर एम्स बताने हैं अपने एंड सिक्स ऑब्जेक्टिव बताने हैं अपनी रिसर्च के। यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्ड लिमिट दी गई है आपको इस एक्सरसाइज की 500 words. After that finally we have week number eight, जो कि है identification development of data collection tools. यहाँ पर आपको थोड़ी गाइडलाइंस दी गई हैं, जैसे कि create a table with four columns. पहले कॉलम वन होगी जिसमें एम्स लिखे होंगे एंड उसके बाद आपने उसके दो ऑब्जेक्टिव देने हैं। Then column to में एक एम एंड उसके दो ऑब्जेक्टिव, कॉलम थ्री में भी एक एम एंड उसके दो ऑब्जेक्टिव। कॉलम फोर में आप बताएंगे कि आपने उस डाटा को कैसे कलेक्ट किया। ये आपका 500 वर्ड्स में हो जाएगा और इसके आपको 10 मार्क्स मिलेंगे। अच्छा, जब आप रिसर्च हैंडबुक देखेंगे ना तो वहां पर आपको मार्क्स भी दिखाई देंगे सभी के कि किस वीक में आपको कितने मार्क्स मिल रहे हैं। टोटल अगर बात करें तो इसकी जो टोटल वेटेज है वो है 70%, 30 मार्क्स का आपका वाइवा होगा, Now let's talk about our last point, which is how you can submit your assignment. So basically आपने resources वाले section में देखना है, यहाँ पर आपको demo videos मिल जाएगा। यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है एंड आपको डेमो वीडियो मिल जाएगी कि कैसे आपने हर एक असाइनमेंट को सबमिट करना है। So this is the end of this video. Next video will be on the topic of identification of research area, कि कैसे आपने अपने टॉपिक को आइडेंटिफाई करना है। ऑल्दो इस टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी मैंने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड कर दी है which is available on the playlist, but एक डिटेल में वीडियो आने वाली है। So to watch that video please subscribe to Enlighten Brains.